हेलो स्टूडेंट, आज की हमारी क्लास नंबर फर्स्ट है और इसमें हम क्या स्टार्ट करें, इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर का पहला रूल क्या है, if two or more subjects are connected by or nor either or, यहाँ पर आर रहेगा, either or neither nor, the verb is used according to the subject nearer nearest to the verb. इसकी हिंदी क्या होगी, इफ़ टू, इफ़ टू यदि दो और मोर सब्जेक्ट उससे अधिक कर्ता आर कनेक्टेड जुड़े हुए हों, किसके द्वारा, बाई द्वारा, किसके द्वारा, और नॉर आइदर और नाइदर नॉर के द्वारा, तो the verb is used, verb का प्रयोग करेंगे अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, किसके कर्ता के अनुसार, कौन से कर्ता के अनुसार, nearer nearest to the verb, जो वर्ब के पास वाला कर्ता होगा उसके अनुसार वर्ब का यूज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल में देखो, neither they nor I were there, neither they nor I were there, ना तो वे ना मैं वहाँ उपस्थित था। देखो तो क्या हो गया यहाँ पर, वर, ये है वर्ब, और वर्ब के पास वाला सब्जेक्ट आई है कि दे है, आई है, वर्ब के पास वाला सब्जेक्ट आई है, तो आई के अकॉर्डिंग यहाँ पर वाज लगेगा, वर नहीं लगेगा। आई के साथ किसका यूज करते हो, वाज का, तो यहाँ पर वाज हो जाएगा। दूसरा example, neither he nor we was invited, ना तो उसे ना तो हमें इनवाइट किया गया, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब क्या है, वाज, वाज के पास वाला सब्जेक्ट कौन सा है, वी, और कौन सा ही, लेकिन वर्ब के पास वाला सब्जेक्ट कौन सा है, वी, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या होना चाहिए, वर, वाज नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पर, वर होगा। Next, does you और your brother live in Mumbai, does you and your brother live in Mumbai, तो यहाँ पर क्या होगा, देखो ये एक वर्ब ये है और एक वर्ब ये है। हेल्पिंग वर्ब यू का क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब होता है does, helping verb does, does helping verb होता है। और ये भी ध्यान रखना स्टूडेंट्स, क्या जिस टेंस में हो उसी टेंस में चेंज करना। जैसे ये किस में था, ये वाला था पास्ट में था, हमने पास्ट में चेंज किया इसको। ये किस में था, वाज, पास्ट में था तो इसको पास्ट में। अब यहाँ क्या है, प्रेजेंट में, तो इसको हम प्रेजेंट में चेंज करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा डू, यहाँ पर डू हो जाएगा। किसके अकॉर्डिंग, यू के अकॉर्डिंग। पास वाला सब्जेक्ट ये है ना, डू के पास वाला सब्जेक्ट कौन सा है, यू, इसलिए इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, do. Next, either Mohan, Mohan and his parents are coming, either Mohan and his parents are coming. यहाँ पर ध्यान दीजिए, आइदर के साथ क्या लगता है, आइदर के साथ, आइदर के साथ क्या लगता है, और, तो यहाँ पर इसलिए एंड गलत हो जाएगा। आइदर के साथ और लगता है तो यहाँ पर क्या होगा, एंड गलत हो जाएगा। तो क्या लगाओगे, यहाँ पर लगेगा एंड की जगह क्या लगेगा, और, एंड की जगह क्या लगेगा, और। उसके बाद his parents are, his parents क्या प्लूरल नंबर है, आर लगा है, मतलब ये सही है। Thanks to watch my video. आज के लिए इतना ज्ञान काफ़ी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like, share and subscribe to our channel. Thank you.